Very good morning little kids. How are you all? Hope all are very good and also enjoying your online classes. Class once again I'm here with your new video and today in this video I also read about your previous chapter topic use of in, on and under. Okay, so आज हम चैप्टर ट्वेंटी में यूज़ ऑफ ऑन को रीड करेंगे। ओके बच्चों, आपको सबसे पहले इंग्लिश की बुक लेनी है और ओपन करना है आपको चैप्टर ट्वेंटी। सभी बच्चे चैप्टर ट्वेंटी ओपन कर लीजिए और आज आपको पढ़ाया जाएगा यूज़ ऑफ ऑन। बेटा यूज़ ऑफ ऑन, ऑन को हम क्या कहते हैं? ऑन को हिंदी में हम पर कहते हैं। ओके, जब कोई चीज़ किसी के ऊपर रखी होती है या किसी सतह से टच होती है उसे वहाँ पे हम ऑन कहते हैं। ओके, जैसे कि चलिए यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो दो लोगों के बीच में कनेक्शन रख रही है, वहाँ पे ऑन का उपयोग किया गया है, तो इसको पढ़ते हैं। फर्स्ट क्या लिखा है बच्चों? A poster on the wall, मतलब पोस्टर कहाँ पर है? वॉल पर है। ओके, ये नेक्स्ट क्या है? A jug on the stool, jug कहाँ है? ऑन the stool, stool पर है। Okay, a nest on the branch, nest कहाँ है? घोंसला कहाँ है? ब्रांच पर है। ओके, शाखा, it means that पेड़ की डाली पर नेस्ट है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट सेंटेंस क्या है? A rat on the mat, यहाँ पे देखिए एक रैट है और ये कहाँ पर बैठा है? मैट पर बैठा है। Okay, a dog on the log, और डॉग कहाँ बैठा हुआ है? लॉग पर बैठा हुआ है। Okay, a hat on the bed, और हैट कहाँ रखा गया है? बेड पर रखा गया है। ओके, तो इसी तरीके से बच्चों ऑन वाले सारे सेंटेंसेस आपको आज रीड करने हैं। ओनली रीडिंग लगाएंगे, आपको राइट कुछ नहीं करना है। आप बुक ओपन करेंगे और use of on, on means होता है पर, कौन सा सामान किसके ऊपर रखा गया है, आपको इसको आज रीड करना है। सभी बच्चे सिक्स सेंटेंसेस को अच्छे से रीड करेंगे और रीड करने के बाद ऑन वाले सेंटेंसेस को तैयार भी करेंगे। आपको सिर्फ अच्छे से रीड करना है और अगर आपसे कहा जाता है write two sentences on, okay, about to on preposition, so तो सभी बच्चे इसको लिख सकते हैं। ओके, तो चलिए सभी बच्चों आज रीडिंग करिए और नेक्स्ट क्लास में आपको पढ़ाया जाएगा use of under. Okay student, this is your work. All student read properly and enjoy your work. Take care students.